आज मैं आपके लिए एक ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जिसके बिना रक्षाबंधन हो या दिवाली, सभी फेस्टिवल अधूरे होते हैं। ये रेसिपी बनाने में बहुत ज़्यादा आसान है और खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट है। तो इसके लिए हमें लेना है बेसन। तो यहाँ पर हम दो कप बेसन ले रहे हैं। बेसन की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। दो कप बेसन को हमने छान लिया है। यहाँ पर लेंगे हम दूध। तो यहाँ पर आधा कप दूध लिया है। नॉर्मल टेम्परेचर का दूध है जो गर्म करके रख देते हैं, उसके बाद ठंडा हो जाता ना, वही वाला दूध लिया है। थोड़ा थोड़ा दूध डालेंगे और मिक्स करते जाएँगे। एक साथ सारा दूध नहीं डालना है। अगर आपके पास दूध अवेलेबल नहीं है तो आप यहाँ पर पानी का भी यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ना ही इसका स्वाद थोड़ा चेंज होगा। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से हम थोड़ा थोड़ा दूध डाल के डो को कुछ इस तरह का होने देंगे। उसके बाद एक चम्मच भर के हम यहाँ पर घी डालेंगे। घी डालने से बेसन जो ना सॉफ्ट रहेगा, स्मूथ रहेगा और बढ़िया सी इसमें से खुशबू आएगी। और यहाँ पर देखिए इस तरह का जो है ना डो लगा करके तैयार कर लिया है और थोड़ा सा दूध बच गया है, यानी कि एक घूंट के बराबर। उसके बाद हाथों पे घी लगाएँगे और थोड़ी सी बड़ी लोई लेंगे हम, जैसे कि पूड़ियों की लोई लेते ना, उस तरह से हम लोई लेंगे और इस तरह से डिज़ाइन बना देंगे, या फिर जो पहले बताई थी वैसे। तो किसी भी तरह की इससे हम एक डिज़ाइन बना करके तैयार कर लेंगे। आप चाहें तो छोटी छोटी सी पूड़ियाँ भी बना सकते हैं या फिर भजिए जैसे भी इनको फ्राई कर सकते हैं। तो देखिए सारे ही बेसन से लोइयाँ बना के तैयार कर लिए। ऑयल पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया था, चेक कर लिया। बहुत ज़्यादा ना ठंडा होना चाहिए और ना ऑयल गर्म होना चाहिए। ऑयल की जगह आप घी ले सकते हैं अगर आपके पास है तो। वैसे तो ये नाश्ता जो है ना, सॉरी ये रेसिपी जो है ना ऑयल में भी अच्छी बन जाती है। तो यहाँ पर इनको अब हमें अच्छे से फ्राई करना है। ऊपर ऑयल डालेंगे ताकि दोनों ही साइड टेम्परेचर मेंटेन रहे। तो जब इसको हम थोड़ा सा हिलाएँगे तो ये सरक जाएगा नाश्ता, कढ़ाई में चिपकेगा नहीं। उसके बाद इसको पलटना है और देखिए जो ज़बरदस्ती नहीं करना, नहीं तो क्या होगा, कढ़ाई में चिपक के रह जाएगा। स्टील वाली कढ़ाई है तो इसलिए नाश्ता कभी-कभी थोड़ा चिपक जाता। वैसे तो ट्रिपल लेयर वाली है, अगर आप लोहे की कढ़ाई में इनको फ्राई करेंगे तो ये नहीं चिपकेंगे। तो देखिए कुछ इस तरह से बढ़िया सी खुशबू आने तक या फिर इनका कलर चेंज होने तक इनको जो है ना हमें डीप फ्राई करना है, जैसे कि हम भजिए फ्राई करते हैं। उसके बाद किसी भी थाली, प्लेट या चलनी में इनको निकाल लेंगे और इसी तरह से बाकी के जो बचे हुए लोई है इनको भी हमें फ्राई करना है। तो देखिए इनका जो आवाज़ सुना ना आपने, इस तरह से होने तक इनको अच्छे से पकाना है। तो देखिए सारा ही जो है ना यहाँ लोहिया को हमने इस तरह से पका करके तैयार कर लिया है। आप क्या करेंगे, इनको इस तरह से हम तोड़ लेंगे ठंडा होने पर, नहीं तो ये हाथ जला देंगे। और उसके बाद इनको अच्छे से ठंडा करेंगे और उसके बाद जो है ना हम यहाँ पर एक मिक्सर जार लेंगे और देखिए ये जो है ना टुकड़े अच्छे से ठंडे हो गए हैं और आज जो है ना मुझे मक्खियाँ बहुत परेशान कर रही थी। तीन मक्खियाँ पता नहीं कहाँ से आ गई है और जब मैं रेसिपी शूट करती हूँ तो पंखा बंद कर देती हूँ तो उसकी वजह से भी ये ज़्यादा आती है। तो यहाँ पर मिक्सर जार में डालेंगे थोड़ा थोड़ा मिक्सचर और अब इसको है ना हमें पीस कर और छान लेना है। तो छानने के लिए आप किसी भी तरह का स्टेनर या चलनी का यूज़ कर सकते हैं और यहाँ पर हम इसको छान लेते हैं। तो मैंने छोटा बर्तन लिया था तो छानने में ना थोड़ी दिक्कत हो रही है, साइड से साइड से जो है ना बेसन के टुकड़े गिर रहे थे, यानी कि जो दाने हैं ना वो। तो उसके बाद मैंने एक बड़ी सी थाली ले ली है, इसमें हम छान लेंगे। तो ये एकदम ट्रेडिशनल तरीका है इस रेसिपी को बनाने का, आप ज़रूर ट्राई करें। जो ऊपर मोटा बेसन बच रहा इसको हम दोबारा से पीस लेंगे और इन सभी को जो है ना छान लेंगे। तो इस तरह से एक दानेदार बेसन बनके तैयार हो जाता है। इससे आप लड्डू बना सकते हैं, बर्फी बना सकते हैं और मोहन थाल भी बना सकते हैं। आप चाहें तो इसको ऐसे ही तैयार करके रख सकते हैं। जब सब्जी बनाए तो एक चम्मच डाल दीजिए, बहुत ही बढ़िया सी ग्रेवी तैयार हो जाती है। यहाँ पर कढ़ाई में लेंगे चार टेबल स्पून घी। जो खाना खाते हैं ना उस चम्मच से चार चम्मच लेना है। आप चाहें तो इसकी क्वांटिटी आधी कर सकते हैं। जैसे ही घी गर्म हो जाएगा थोड़ा सा बेसन डाल के चेक करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर डाल देंगे ये बेसन और अब जो है ना इसको हम अच्छे से फ्राई करेंगे, सॉरी भून लेंगे। तो यहाँ पर इसको भूनने में हमें पाँच से छः मिनट का समय लग जाएगा, जब तक इसमें से बढ़िया सी खुशबू नहीं आती या फिर इसका आ, कलर चेंज नहीं होता, जब तक इसको हमें भूनते जाना है। आँच को धीमा रखना है, लगातार चलाना है, कुछ इस तरह का होने तक इसको भून लेना है। वैसे तो हमने रोटियों को अच्छे से पकाया था लोई को, पर इसको अंदर से थोड़ा सा ना कच्चापन रहता है, इसलिए इसको भून लेना ज़रूरी है। तो इसको प्लेट में निकालेंगे और इसको ठंडा होने देंगे। उसके बाद यहाँ पर उसी कढ़ाई को हमने साफ करके गैस पे रख दिया। इसमें ना हम एक कप चीनी डालेंगे। दो कप बेसन लिया था तो यहाँ पर एक कप चीनी लेंगे, उसका आधा यहाँ पे पानी डालेंगे और अब क्या करेंगे, लगातार चलाते हुए चीनी को मेल्ट होने देंगे। उसके बाद इसको थोड़ा और पकाएंगे। तो इस तरह से हम चेक करेंगे, इसमें एक तार बनना चाहिए, तो अभी एक तार नहीं बन रहा है। चाशनी का जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट रोल है इस रेसिपी में। अगर आपकी चाशनी परफेक्ट रहेगी तो आपकी रेसिपी कभी भी नहीं बिगड़ेगी। मैं ये रेसिपी हमेशा बनाती हूँ और हमारे घर में सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। मैंने सीखा था कहीं से और अब मैं इसको परफेक्ट बनाती हूँ। मैं बनाती हूँ ना तो इसको जो है ना तराजू उससे तोल करके बनाती हूँ, तो वो वीडियो भी आपको शेयर करूँगी। जब मैं नया नया सीखी थी ना ये रेसिपी तो मैं उसी से बनाती थी, पर अभी मुझे अंदाज़ा पड़ने लगा है तो अब मैं ऐसे ही डायरेक्ट बना लेती हूँ। एक तार की चाशनी होने के बाद बेसन को डाला और अब बेसन को ना चार पाँच मिनट के लिए हमें चाशनी में पकाना है। जब तक ये कढ़ाई छोड़ने नहीं लग जाता तब तक इसको पकाना है। तो पाँच से छः मिनट का समय मुझे हो गया इसको पकाते हुए और देखिए कढ़ाई में बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। तो इसको छोड़ देंगे, ये बहुत जल्दी ना थिक हो जाता है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक टिन लेंगे या आप कोई सी भी थाली प्लेट जो भी आपके पास अवेलेबल है आप ले सकते हैं। यहाँ पर हम इसमें घी ग्रीस करेंगे और बटर पेपर लगा देंगे। बटर पेपर इसी के साइज़ का कट करके मैंने पहले से ही रखा था ताकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा नहीं हो। इसके ऊपर भी घी ग्रीस करेंगे और देखिए बेसन हमारा जो है ना इस तरह से कड़क हो गया क्योंकि हमारी चाशनी परफेक्ट थी। ये बहुत जल्दी सेट हो जाती है और अब यहाँ पर यह ना पंद्रह से बीस मिनट में ही हमारी एकदम बढ़िया सी दानेदार बेसन की ट्रेडिशनल बर्फ़ी बन करके तैयार हो जाएगी। इसको ऊपर से एक चम्मच में घी लगाकर चम्मच के ऊपर और इसको स्मूथ कर देंगे और इसको पंद्रह मिनट के लिए या फिर बीस मिनट के लिए छोड़ देंगे। इतने में ये अच्छे से सेट हो जाती है और इसको आप एक महीने तक भी रखोगे ना तो भी ये ना कड़क नहीं होएगी, जैसी बनी है वैसी की वैसी ही रहेगी क्योंकि जितना सेट होना था उतना हो चुकी है। बटर पेपर को हटा देंगे और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया सा ये एक बड़ा सा बर्फी का पीस बन करके तैयार हो जाता है। पर घर में बहुत सारे लोग हैं तो हम इसको क्या करेंगे, इस तरह से कट कर लेंगे। कट करने से पता चल रहा है कि कितनी ज़्यादा ये परफेक्ट बनी है। तो जैसे भी पीसेस आप चाहते हैं ना उस तरह के पीसेस कट कर लीजिए। मैं इसके थोड़े बड़े पीसेस बना रही हूँ और मैं जब इसको क्वांटिटी में बनाती हूँ ना तो कम से कम एक किलो बेसन ज़रूर लेती हूँ। तो यहाँ पर मैं आपको तोड़ के दिखा देती हूँ कि ये बर्फ़ी किस तरह से तैयार हुई है। देखिए एकदम दानेदार, मुंह में घुल जाने वाली स्वादिष्ट बर्फी बनके तैयार है। आप एंजॉय करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। एकदम परफेक्ट तरीका है, सेम मेजरमेंट से बनाएंगे तो परफेक्ट बनेगी। आप इसको महीने भर तक स्टोर कर सकते हैं। Bye bye, thanks for watching.